आउद बिल्लाही बिन श्चैतान र्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम पहली वही की आयत खुरान पाक के किस पारे में है? जवाब तीसरे पारे में सूर्य इखलास में कितने आयात है? जवाब चार आयात खुरान पाक में पूरा कल्मा ला इलाह इल्लाह मुहम्मद र्रसूलुलाह कौन से पारे में है? जवाब किसी में भी नहीं इसलामी रियासत का पहला दारुल खलीफा कौन सा शहर था? जवाब मदीने मुनवरा किस मस्जिद में? दो रकात पढ़ने का सवाब उम्रे के सवाब के बराबर है जवाब मस्जिद खुबा इसलामी रियासत के पहले खलीफा कौन थे? जवाब अबू बकर सिद्दीख रजियल्लाह अन्हू इंसानों के हिदायत और रहनमाई के लिए अल्लाह ताला ने किस शक्सियत को मुत्यिन किया? जवाब हजरत आदम अलेहिस्सलाम हमारे आखा इस दुनिया में कितने अर्से तक रहे? जवाब तीरसट साल नभी के लगवी माना क्या है? जवाब जवाब गाइब की खबर देने वाला अम्मत पर पांच वक्त की नमास कब फर्ज हुई? जवाब खयामत के दिन सबसे पहले लोगों के बीच किस चीज का फैसला होगा? जवाब खौन का फैसला होगा फतेह मक्का में नभी अकरम सलिल्लाहु अलेही वसल्लम क्या एलान किये थे? जवाब माफी का एलान बायतल मुखदस में पाइगंबरों की इमामत किसने की थी? जवाब हजरत मुहम्मद मुस्तफा सलिल्लाहु अलेही वसल्लम मेराज के मौखे पर आप सलिल्लाहु अलेही वसल्लम की पहले आस्मान पर किस से मुलाखात हुवी? जवाब हजरत आदम अलेहिस्सलाम से कुसल के लगवी माने क्या है? जवाब पाक होना इसलाम में सबसे पहला जुमा कब अदा किया गया? जवाब पहली हिज्री को किन नमाजों की ख़जा पढ़ना ज़रूरी है? जवाब पांच फर्स और वितर की नमाज इसलाम के कितने रुकुन है? जवाब पांच रुकुन है जुमा के दिन गुसल करना क्या है? जवाब सुन्नत है खुजूर सलल्लाहु अलेहिवसल्म की सबसे छोटी शहजादी का नाम क्या था? जवाब बीबी फातिमा वीवर्स को क्यूँ चानल की तरफ से तीन सवालात पूछे जाएंगे जिन्हें भी जवाब मालूम है कॉमेंट बाक्स में बताईए इन्शाललाह अगले वीडियो में हम इसका जवाब देंगे हमारे चानल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सबस्क्राइब करना ना भूलें जजाका लाहु खेर आपका पहला सवाल नमाज जनाजा के कितने सुन्नते हैं दूसरा सवाल हज के कितने फराइज है तीसरा सवाल नमाज किस जुबान का लवज है लुबान का लवजिए झाल झाल